Hi everyone, welcome back to the channel. This is Iqura Memon और आज हम शुरू करने वाले हैं हमारा unit number three, fundamental duties. बात करते हैं fundamental duties की और कुछ ऐसे नोशंस के बारे में डिस्कस करेंगे जो शायद ही आपने सुने होंगे। शुरुआत करते हैं। बा- सबसे पहला हमारा जो नोशन है वो है ancient Indian notion of righteousness and duty consciousness. ठीक है, तो एंशिएंट इंडिया के बारे में हम बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे आर्टिकल 51 से ए के बारे में, 51 ए के बारे में। देखिए, fundamental duties आपने बचपन में पढ़ी होगी, फिर भूल भी गए होगे, तो अब जो है टाइम है कि हम इसे और अच्छे से समझें। उसके बाद हम समझेंगे लीगल स्टेटस क्या है fundamental duties का, ये सारी चीज़ें हम समझने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं। अब बात करते हैं राइट्स एंड ड्यूटीज़ की। तो राइट्स एंड ड्यूटीज़ अपने आपस में जो है कॉम्प्लीमेंट्री है, मतलब अगर आपने अपना हक दिया, ठीक है, आपको जो करना चाहिए था आपने वो काम किया, तो आपको वो चीज़ मिलेगी जो आपको मिलना चाहिए था। ठीक है, राइट्स एंड ड्यूटीज़ मतलब आप किसी का भला करोगे तो आपको जो है आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपको भी आपके साथ भला होगा। तो राइट्स एंड ड्यूटीज़ साथ में वर्क करती है। बट अब क्या टाइम में क्या हो गया, सबको क्या दिखता है, खुद का राइट दिखता है, खुद का freedom, freedom of choice, freedom of ये, ठीक है। पहले के टाइम पे ऐसा नहीं था, ठीक है। पहले के टाइम पे हर चीज़ में ड्यूटीज़ के इंपॉर्टेंस दी जाती थी, ठीक है, कि, अ, आपकी ड्यूटी ये है, आपकी ड्यूटी ये है। बट अब क्या है, सबको राइट्स की पड़ी है। अब देखिए, सभी राइट्स के पीछे भागेंगे तो ड्यूटी कौन निभाएगा, ठीक है। सबको राइट्स चाहिए, ड्यूटीज़ किसी को निभानी नहीं है। अब यहाँ पर बात आती है कि ड्यूटीज़ की, तो ड्यूटीज़ में हम बात करेंगे कि कुछ ऐसी कंट्रीज़ है जिसमें ड्यूटीज़ जो है बहुत टाइम से मेंशन थी। इंडिया में तो, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में ड्यूटीज़ थी नहीं, बहुत लेटर ऐड हुई, ठीक है। सोवियत यूनियन, चाइना, हंगरी और जापान, इटली ऐसी कंट्रीज़ में ये ड्यूटीज़ जो है पहले से मेंशन थी। अब हम बात करते हैं कि ड्यूटीज़ का काम क्या है, ठीक है। तो ड्यूटीज़ बेसिकली एक सिटीज़न को ये बताती है कि उसे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि एंशिएंट इंडिया के बारे में हम थोड़ा समझेंगे। हमने अगर आपने, अ, political science पढ़ा है, ठीक है, अ, ideas and institutions in Indian political thought पढ़ा है, मैंने आपको पढ़ाया था, उसमें मैंने आपको धर्म, धर्म और दंड के बारे में पढ़ाया था। तो वहाँ पर अगर आप समझेंगे तो वहाँ पर आपको ये देखना है कि हर एक पर्टिकुलर, अ, कम्युनिटी के उस टाइम पर जो है रूल्स होते थे, ठीक है। वर्णश्रम धर्म होता था, राजधर्म होता था, ठीक है। तो मतलब जितनी भी चीज़ें थी उसमें हर चीज़ का धर्म, धर्म मतलब क्या, ड्यूटी, आपको ये चीज़ फॉलो करनी है, ठीक है, ये आपकी ड्यूटी हो गई। तो ये ड्यूटी को फॉलो करने का जो काम है ये आपको हर जगह बहुत सारा टेक्स्ट में दिखता है, ठीक है। और इससे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ भी आई, ठीक है। जैसे कि, अ, शूद्र का काम है सर्व करना, तो ये उसको बता दिया गया। विमेन का काम है ये करना, तो ये उसको बता दिया गया। तो ये सारी चीज़ें जो है इससे इनइक्वालिटीज़ भी पनप के आई। बट कहने का मतलब ये है कि ये चीज़ एंशिएंट इंडिया से चली आ रही है। बुद्धिस्ट टेक्स्ट में आपको देखने को मिलेगा, ब्राह्मण टेक्स्ट में आपको देखने को मिलेगा, महाभारत और आपको गीता में भी ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। उसके बाद अगर हम समझते हैं कि, अ, अगर हम समझे ध्यान से तो किंग का क्या काम होगा। किंग का काम है राजधर्म पालन करना, मैंने आपको पहले समझाया था। और किंग का काम ये होता है कि वो सारे लोगों को जो है ये मेंटेन करे कि सब अपनी अपनी ड्यूटीज़ निभा रहे हैं या नहीं, ठीक है। तो सब अपनी ड्यूटीज़ निभा रहे हैं या नहीं, मतलब ब्रह्म, अ, जो ब्राह्मण है वो अपनी ड्यूटी निभा रहा है या नहीं, अ, शूद्र है वो अपनी ड्यूटी निभा रहा है या नहीं, ये चेक करने का काम किसका है, किंग का है।
अब कुछ लोग जो है अपने आप को बहुत ज़्यादा मतलब बोलते हैं ना किंग से ऊपर बढ़ता हुआ बताते थे कि हम ग्लोबल लीडर है, भले वो छोटा मोटा टेरिटरी क्यों ना रूल करे। जैसे कि आप देखेंगे पहले के टाइम में जो महाभारत देखिए, जो भी देखिए, उसमें आप देखेंगे छोटी छोटी टेरिटरीज आज के टाइम पर अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल छोटी छोटी टेरिटरीज है, ठीक है। मतलब एक स्टेट के अंदर एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। आपको इतना समझाने की ज़रूरत नहीं पड़ना चाहिए अगर आप political science और ज्योग्राफी के स्टूडेंट है। इंडिया का मैप उठा के देख लीजिए आप, तो आपको उसमें छोटे छोटे दिखेंगे, अयोध्या, ठीक है, ये सब छोटे छोटे आपको दिखेंगे। लेकिन पहले के टाइम पे वो लीडर्स को इतना महान बता दिया जाता था, जो उन पर रूल करते थे वहाँ के राजाओं को, ठीक है, उन्हें चक्रवर्ती बता दिया जाता था। यहाँ तक कि अशोका भी अपने आप को क्या बताता था कि मतलब कहने का मतलब ये है कि वो अपने आप को जो है अपने आप को इतना बड़ा बताने की कोशिश करते थे कि हम लोग जो है बहुत बड़े हैं और हमारी जो है क्या कहते हैं प्रशंसा हो, ठीक है। इंसान को इतना ऊपर बता दिया जाता था कि वो उसको जो है आप मतलब बता रहे हो कि भाई ये इंसान गलती कर ही नहीं सकता, ठीक है, तो ऐसा तो होगा नहीं, ठीक है, इंसान है तो गलती करेगा ही। तो कहने का मतलब ये है कि किंग जो है अपने आप को ऐसे टाइटल्स दिया करते थे और ये बहुत टाइम तक चला आ रहा था। आप देखेंगे इंडिया की हिस्ट्री उठाकर बहुत सारे किंग्स अपने आप को टाइटल्स देते थे, ठीक है, कि हम ये है, हम वो है। तो ये चीज़ जो है आपको समझने वाली है कि ये टाइटल्स देना, ये सब चीज़ें करना, इसका मतलब ये होता है कि हर राजा का ये काम है कि हर इंसान को अपनी ड्यूटी जो है वो ऑब्जर्व करवाता है। अब हम बात करते हैं 1905 डिस्कवरी ऑफ कौटिल्य अर्थशास्त्र। देखिए कौटिल्य अर्थशास्त्र कोई ऐसा लेजिटिमेट टेक्स्ट नहीं है, ठीक है, अक्सर हम उसको रेफर करते हैं। आ, हुआ क्या था, एक पंडित था टेंजोर डिस्ट्रिक्ट से, उन्होंने एक मैनुस्क्रिप्ट बताई थी, आ, एक जो कि उन्होंने जो कि लिखी गई थी, ठीक है, और एक ऐसी मतलब एक जो है आर एक एक जो राइटर है जिसका नाम है भट्टा स्वामिन, उनके द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। तो ये एक मैन्युस्क्रिप्ट थी, इसका कोई स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं मिलता कि ये मतलब कौटिल्य द्वारा लिखी गई है, नहीं लिखी गई है। तो 1905 में ही सामने आती है, फिर उसके बाद धीरे धीरे इसका रिसर्च होती है और उसको रिसर्च करने के बाद बहुत बार इसको रिवाइज़ किया जाता है और फाइनली फिर बताया जाता है कि क्या ये अर्थशास्त्र जो है मतलब किसने लिखी है, अभी तक हम समझ नहीं पाए। देखिए बहुत सारे कन्फ्यूजन है अर्थशास्त्र। पहली बात तो हमारे पास जो टेक्स्ट आया क्या वो ओरिजिनल है, क्या वो कौटिल्य द्वारा लिखा गया है, क्या कौटिल्य और बहुत सारे राइटर्स ने मिलकर उसको लिखा है, क्या वो कौटिल्य है जो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे था या फिर वो दूसरा और कोई कौटिल्य था। उसके अलावा बात करते हैं कि क्या कौटिल्य के मिनिस्टर्स के द्वारा लिखे गए थे, एडवाइजर्स के द्वारा लिखा गया था या कौटिल्य द्वारा लिखा गया था। क्या कौटिल्य सिर्फ और सिर्फ एक उप, उपनाम होता है ना हमारा, वो दिया गया है, जैसे कि मनु संहिता जो है मनु के द्वारा लिखी जानी मान जाती है, तो क्या सब ये सिर्फ चीज़ें जो है उसमें लिखी गई है या कुछ और चीज़ है। उसके बाद हम समझते हैं कि अर्थशास्त्र ऐसा माना जाता है या तो फोर्थ सेंचुरी बीसी में लिखी गई होगी या तो फोर्थ से लेके थर्ड सेंचुरी एडी के बीच में लिखी गई होगी। तो अभी तक हम इसकी ना टाइमलाइन बता सके हैं, ना हम ये बता सके किसने लिखी है, कौन से कौटिल्य ने लिखी है। और ए, उस उस टेक्स्ट में जो है बहुत बार क्योंकि वो चेंज भी हुआ है, ठीक है, लेजिटिमेट टेक्स्ट तो है नहीं, ठीक है। कोई भी बुक आप देखेंगे कि बहुत सारे टाइम में देखेंगे सौ साल, हज़ार साल, ठीक है, उसमें जो है टाइम पीरियड में वो चेंज हो जाती है, ठीक है, उसके बहुत सारे टेक्स्ट जो है चेंज हो जाते हैं, ठीक है। आपको देखने को मिलेगा बहुत ज़्यादा जो है क्या कहते हैं आपको हैरान हैरान हो गए आप कि बहुत ही कम ऐसी बुक्स है जिसका एक भी वर्ड जो है चेंज नहीं हुआ है, ठीक है। लेकिन एक ये जो बुक है इसका बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी है, बहुत सारी चीज़ें जो है लोगों ने you know manipulate कर दी है, तो वो खैर अलग बात है। बट कहने की मतलब ये है कि इस इस पूरी बुक में जो है कौटिल्य अपना जो राइटर है, वो राइटर कौटिल्य है या कोई और, वो बताते हैं अपने आप को कि वो चाणक्य है और विष्णुगुप्त है। तो आ, कुछ कुछ जो स्कॉलर्स हैं वो क्या कहते हैं, कुछ स्कॉलर्स का क्या मानना है, तो कुछ स्कॉलर्स हैं जैसे कि डॉक्टर गणपति शास्त्री, वो बताते हैं कि आ, वो बताते हैं कि जो कौटिल्य है, ठीक है, तो उनके अकॉर्डिंग क्या होता है, उनके अकॉर्डिंग वो जो कौटिल्य है वो एक कुटल गोत्र है, कुटल गोत्र है, उसमें पैदा हुए होंगे शायद, इसलिए उनका नाम कौटिल्य रखा गया हो। और चाणक्य और विष्णुगुप्ता हो सकता है उनके पेरेंट्स ने उनका नाम रखा हो, ठीक है। तो ये सब लोग जो है अर्थशास्त्र के बारे में हम बात करते हैं तो अर्थशास्त्र के बारे में बहुत सारे कन्फ्यूजन आपके सामने आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझने की है। अक्सर हम क्या कहते हैं कि चाणक्य ने लिखी है, कभी कहते हैं कौटिल्य ने लिखी है, अभी तक हम ये बता नहीं पाए, ठीक है, हमें अभी तक समझ में नहीं आया किसने लिखी है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि ऑफ कोर्स ये बात है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज फार एज पॉलिटिक्स को हमें कंसर्न करना है, जब तक कि बहुत ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये मानी जा सकती है। अब देखिए अगर अर्थशास्त्र का हम ट्रांसलेशन देखिए आज के टाइम पे इसको हम इकोनॉमिक्स कहते हैं अर्थ को, लेकिन अर्थ उस टाइम पर बताया जाता था लैंड इनहेबिटेड बाय मैन, मतलब जहाँ पर जो है व्रत हो रहा हो, व्रत हो रहा हो मतलब लिव लाइवलीहुड प्रैक्टिस हो रही हो, ठीक है, तो वो सब चीज़ें जो होती है अर्थ होती है। अर्थशास्त्र मतलब आप इस दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे हो तो आपको किस तरीके से आप रिसोर्सेज को एक्योर करोगे, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स को कहा जाता है, बट कहने का मतलब यह है कि इकोनॉमिक्स के अंदर जो है कौटिल्य ने पॉलिटिक्स भी बताई है और साथ साथ स्टेट एक्टिविटी भी बताई है और मटेरियल वेलबींग के बारे में भी बताया है। तो बेसिकली इसमें सारी चीज़ें कवर्ड है, इसमें एडमिनिस्ट्रेशन भी आ जाता है और इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती है। इसलिए अगर आप political science honours के स्टूडेंट हो तो आपको पता होगा कि यहाँ पर हर बार जो है अर्थशास्त्र में आप देखेंगे कि हर बार आप देखेंगे कि प्रैक्टिकल, पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज जो है वो डिस्कस होते हैं। अब बात करते हैं ड्यूटी कॉन्शियसनेस की। तो अक्सर लोगों को जो है ड्यूटीज़ जब लोग फॉलो करते हैं तो लोगों को ऐसा लगता है कि हम प्रेशर में कर रहे हैं। इनफैक्ट आजकल लोग रिलीजियस ड्यूटीज़ भी फॉलो नहीं करते, कहते हैं कि हम पे प्रेशर है, हम पे क्यों कहा जा रहा है, हमें ऐसा क्यों करना है, वैसा क्यों करना है, बिकॉज लोग आजकल बहुत ज़्यादा you know किसी भी चीज़ के बारे में जजमेंटल हो जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जब ड्यूटीज़ इंसान फॉलो करता है, कुछ ड्यूटीज़ ऐसी होती है जो नेचुरल ड्यूटीज़ है, अच्छाई फैलाना, काइंडनेस करना, ये सारी चीज़ें जो नेचुरल ड्यूटीज़ है जो हर इंसान को फॉलो करनी चाहिए। लेकिन अगर वो ड्यूटीज़ भी इंसान फॉलो नहीं कर पाता तो फिर वो इंसान जो है क्या कहते हैं उस पर डाउट करने लग जाता है कि, कि ये ड्यूटीज़ क्यों है। तो बेसिकली आज के टाइम पे क्या है कि हमें ज़रूरी ज़रूरत किस चीज़ की है कि हम स्ट्रेंथन करें कि ड्यूटी कॉन्शियसनेस लोगों के अंदर बढ़ाएँ। ड्यूटी कॉन्शियसनेस बढ़ाएँ मतलब हम ये बताएं कि ड्यूटी करना आपके आपको करना है, ये नेचुरल आपके अंदर ऑटोमेटिक ड्यूटी का आपके अंदर कॉन्शियसनेस होना चाहिए। जैसे कि आज के टाइम पे आपको, जैसे कि आपको देखा होगा आपने कि आ, आपके अंदर ये देखिए वैक का इंट्रोडक्शन, इसमें fundamental duties के बारे में बताया जा रहा है आपको। उसके बाद आपको जो है दूसरी चीज़ आपने देखी होगी कि हर जगह जैसे कि रिपब्लिक डे यहाँ वहाँ आपको जो है भाषण में ये बताया जाता है कि fundamental duties आपको फॉलो करनी है। तो ये इसलिए कि ताकि आपका जो नेचुरल इंक्लाइनेशन हो वो इस तरफ हो कि आपको जो है अपने नेशन को कुछ देना है। देखिए नेशन की बात नहीं है, जब आप काइंड होते हो, आप सिर्फ खुद के लिए काम नहीं कर रहे हो, दूसरों के लिए भी आप भलाई कर रहे हो, तो भलाई करने में कोई बुराई नहीं है, आप भलाई ज़रूर करिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में जब हम बात करते हैं तो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगलर्स जो थे उन्हें किसी ने नहीं कहा कि आप जो है क्या कहते हैं ये सब चीज़ें कीजिए, पर उन्होंने किया ना, ये उन्होंने खुद की अपने नेशन के प्रति जो ड्यूटी थी उसके लिए किया। और यही कहानी आपको क्यों सुनाई जाती है ताकि आप भी जो है इस तरीके की चीज़ें कर सकें। उस टाइम पे देखेंगे इतने बड़े-बड़े लोगों ने इतने बड़े-बड़े सेक्रीफाइस दिए, तो नेचुरली कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कोई fundamental duties डाली नहीं थी कि भाई इन, लोग इंस्पायर हो जाएंगे। लेकिन उसके बाद हमको देखने को मिलता है कि लोग इंस्पायर नहीं हुए, इसलिए फिर इंदिरा गांधी के टाइम पे क्या हुआ कि इंदिरा गांधी गवर्नमेंट ने स्वर्ण सिंह कमीशन बिठाया, जिसमें जो है उन्होंने एक fundamental duties के बारे में बात की और fundamental duties के क्या-क्या डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें डिफरेंट वर्ल्ड के कॉन्स्टिट्यूशन को स्टडी करके उसमें से fundamental duties जो है बनाई और कुछ रिकमेंडेशंस दी कि क्या-क्या आपको जो है fundamental duties आप रख सकते हो। उसमें पहला रिकमेंडेशन था कि respecting the constitution and laws, तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कानून को रिस्पेक्ट करना है, ठीक है, आप उसकी बेइज्जती नहीं कर सकते। Upholding the sovereignty of the nation, मतलब आपका, आपका काम बनता है। जैसे कि आज भी बहुत सारे लोग ट्रोल हो जाते हैं, अगर कोई अपने सॉवरेनिटी ऑफ नेशन को you know कोई ख़राब करता है तो उसको ट्रोल कर दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं एक्टिव फॉर यूनिटी, ठीक है। एक्टिव फॉर यूनिटी यानी कि आप क्या, मतलब आपको जो है हमेशा जो है क्या चीज़ पे मेंशन करना चाहिए, यूनिटी डाइवर्सिटी के ऊपर भरोसा रखना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप जो है क्या कहते हैं अपने जैसे लोगों के साथ ही यूनिटी बनाए रखेंगे, सबके साथ आपको यूनिटी बनाए रखनी है। Respecting democratic institution is very important, आपको डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन का जो है रिस्पेक्ट करना है और आपको जब ज़रूरत पड़े कंट्री के लिए आप डिफेंस में जा सकते हैं, आपको जाना चाहिए। ये सब चीज़ें आपकी जो है क्या कहते हैं फोर्सेबल नहीं है बाय लॉ, मैं आपको बता चुकी हूँ। ये सिर्फ ऐसी चीज़ें जो आपको करनी चाहिए। जैसे आपके पेरेंट्स कहते हैं ना आपको कि आपको ये ये करना चाहिए, ऐसा सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए, रात में जल्दी सो जाना चाहिए, ऐसा वैसा, बट आप वो बहुत सारी चीज़ें नहीं करते हो, ठीक है। तो वो सब चीज़ें जो है लाइक this only, ये सब चीज़ें हैं। मिलिट्री सर्विस के लिए रेडी होना चाहिए अगर रिक्वायर्ड है तो, और कम्युनलिज्म से बचना चाहिए, ठीक है, सब लोगों के लिए इक्वल सोचना चाहिए और वायलेंस नहीं करना चाहिए। तो कुछ ऐसी जो ड्यूटीज़ है जो इसका जो कमीशन था उसमें उन्होंने प्रेफर मतलब बताई थी। पब्लिक प्रॉपर्टी को आपको ऐसा नहीं कि पब्लिक प्रॉपर्टी तो ख़राब कर देंगे, ठीक है, हमारा, हमारा थोड़ा ना पैसा लगा, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें जो है आपको बताई गई है।
देखिए, तो अब ये जो कमीशन ने जो रिकमेंडेशन दी, ठीक है, ये कमेटी ने, तो फिर एक एडिशन किया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आपको पता है, उसके अंदर जो है ये ड्यूटीज़ भी ऐड की गई, पार्ट नंबर फाइव ए और आर्टिकल नंबर फिफ्टीन फिफ्टी वन के अंदर ऐड की गई, ठीक है, ये ड्यूटीज़। और ये दस ड्यूटीज़ ऐड की गई थी पहले तो, उसके बाद एक और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ, एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, और उसमें फिर एक और ड्यूटी जो है ऐड की गई। और उसके बाद आज के टाइम पे आज अगर आपसे कोई पूछे तो आप कितनी ड्यूटीज़ बोलोगे, ग्यारह ड्यूटीज़ है, ठीक है। अब ग्यारह ड्यूटीज़ कुछ इस तरीके से है, आप जो है पढ़ सकते हैं, मैं आपको बता दूँ आपको जो है क्या क्या करना है। आ, आप कॉन्स्टिट्यूशन को रिस्पेक्ट करना है, कॉन्स्टिट्यूशन के इंस्टीट्यूशन, फ्लैग सबको रिस्पेक्ट करना है, नेशनल स्ट्रगल के जो आइडियाज़ थे उनको रिस्पेक्ट करना है, सॉवरेनिटी को प्रोटेक्ट करना है, कंट्री को डिफेंड करना है जब भी ज़रूरत पड़े, और आपस में भाईचारा बनाए रखना है, डिस्क्रिमिनेशन किसी के साथ नहीं करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपकी पाँच हो गई। इसके बाद और बताती हूँ, understand the importance of glorious tradition, मतलब हमारा जो कल्चर है उसकी वैल्यू समझना है, उसके बाद नेचुरल इन्वायरमेंट के लिए काम करना है, साइंटिफिक टेम्पर आपके अंदर डेवलप करना है, ठीक है, पब्लिक प्रॉपर्टी आपको प्रोटेक्ट करना है और वायलेंस से बचना है, ठीक है। उसके अलावा आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपको एक्सीलेंस की तरफ जो है सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि हर इंसान जब खुद अच्छा होगा तो ऑटोमेटिकली देश जो है वो अच्छा हो जाएगा। तो हर पर्सन को अपने आप में जो बेस्ट कर सकता है वो उसे करना है। और अगर आप बेसिकली अगर ये बाद में ऐड किया गया, ठीक है, if you are a parent और गार्जियन तो आपको एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ अपने चाइल्ड को देनी है for the age of six, मतलब छः साल की उम्र तक उनको आपको एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ देनी है, ये आपका काम बनता है, ठीक है। और देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं फिर वो ड्यूटीज़ को क्रिटिसाइज़ भी करते हैं, जैसे ऑस्टिन बताते हैं कि या तो सिटीज़न जो है नेचुरली अपनी ड्यूटी परफॉर्म करते हैं या तो लॉ से बने हुए होते हैं तब परफॉर्म करते हैं, दोनों भी केसेस में अननेसेसरी है। देखिए कुछ लोग क्रिटिक करते हैं कि fundamental duties काम की नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और बेसिकली यहाँ पर जो है अलग अलग लोग अलग अलग चीज़ें मानते हैं, जैसे कि अब यहाँ पर देखा गया है रिस्पेक्ट करना है, ठीक है। अब जैसे कि समझ लीजिए ये रिस्पेक्ट करना है, लेकिन अगर कहीं पर नेशनल एंथम बज रहा है आप खड़े हो जाते हो, ठीक है, तो यहाँ पर ये नहीं लिखा है कि आपको खड़े हो जाना है, ठीक है, या आपको कुछ ऐसा करना है, ऐसी सब चीज़ें नहीं लिखी गई है, ठीक है। तो बेसिकली आइडिया ये है कि आप जो है मतलब इसमें बहुत सारा डिलेमा है, बिकॉज इसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं है, बिकॉज ये लॉस थोड़ी ना है जिस पे आपको टेस्ट किया जाएगा, ठीक है, तो इसलिए इसमें सारी चीज़ें जो है वो क्लियर नहीं की गई है। अब लीगल स्टेटस पे आ गई है, जैसे मैंने आपको बताया लीगल स्टेटस पे आ जाते हैं हम। अब हम बात करते हैं कि बहुत सारे लोग जो है मतलब इस मतलब इंडिया में रह चुके हैं, तो एक कंपोजिट कल्चर जो है हमें देखने को मिलता है। इंडिया में ब्रिटिशर्स है, मुस्लिम है, हिंदूज़ है। देखिए यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो एक अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया है वो ये बताया गया है कि हर रिलीजन जब आया तो एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन उसने जो है इंडियन सिविलाइजेशन, क्योंकि इंडियन सिविलाइजेशन बहुत ज़्यादा जो है आपको पता है कि बहुत सारे सोशल ईविल से भरी हुई थी और उसको ठीक करने के लिए बहुत सारे रिलीजन जब इंडिया में आए तो उससे कहीं ना कहीं जो इंडियन इंडियन सिविलाइजेशन है वो थोड़ी सुधरी, थोड़ी इम्प्रूव हुई। अभी भी बहुत सारे जो है अनटचेबिलिटी, सती प्रैक्टिस कहीं कहीं पर की जाती है, फीमेल इन्फेंटिसाइड, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है कहीं कहीं पर आपको देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें जो है, ये सब चीज़ें जो है सुधरी और कहीं ना कहीं इसलिए जो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सारे रिलीजन को जो है टॉलरेंट करता है, मतलब सारे रिलीजन जो है इसमें आपको जो है देखने को मिलेगा, एक सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन है। उसके बाद हम बात करते हैं कि आ, किस तरीके से जो है सुप्रीम कोर्ट काम करता है ताकि हर एक इंडिविजुअल जो है, हर एक इंडिविजुअल हो सकता है हर एक इंडिविजुअल जो है किस तरीके से काम करे ताकि वो जो है क्या कहते हैं देश के भले के लिए काम कर सके, वो मैं आपको यहाँ पर समझाती हूँ। तो लीगल स्टेटस कुछ इस तरीके से है कि सुप्रीम कोर्ट कहती है कि ये तो सारी चीज़ें जो है एक सिटीज़न को माननी चाहिए, क्योंकि जब सिटीज़न ये सारी चीज़ें मानेगा तो डेफिनेटली एक अच्छा नेशन हम डेवलप करेंगे। बट कहने का मतलब ये है कि उसके बाद भी एक प्रिकॉशनरी बैलेंस है, मतलब प्रिकॉशनरी प्रिंसिपल है कि ये सब बता दी गई है, इतना ज़्यादा जस्टिसेबल नहीं है, बट कहने का मतलब ये है कि अगर कोई इंसान गलत करेगा तो उसको फिर सज़ा मिलेगी। उसके अलावा ये बताया जाता है कि आर्टिकल जो fundamental duties है, fundamental duties जो कि आर्टिकल नंबर 51 ए के जी पार्ट में और आर्टिकल नंबर, तो वो कहीं ना कहीं रिलेटेबल है as compare to article twenty one, article forty seven और फोर्टी एट बी में। तो मतलब कहीं ना कहीं फंडामेंटल ड्यूटी जैसे कि एक है ना कि डिस्क्रिमिनेशन आप नहीं कर सकते, तो ये तो फंडामेंटल राइट भी है मतलब आपका कि अगर आपने डिस्क्रिमिनेशन आपका आपके आपके खिलाफ किसी ने डिस्क्रिमिनेशन किया तो आप जो है उसको फिर क्या करेंगे, आप उसके खिलाफ जो है केस कर सकते हैं। तो बहुत सारे तो उसमें ऐसे हैं fundamental duties में जो चीज़ फंडामेंटल राइट से आपको ऑलरेडी प्रूफ हो चुकी है, तो बहुत सारे इसमें ऐसी चीज़ें हैं जो जो है जस्टिसिएबल हो चुकी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ फालतू चीज़ें हैं इसमें, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो जस्टिसिएबल हो चुकी है। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ये भी बताती है कि part third, part fourth and part fourth A, ये सारे जितने भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है उसमें क्या होना चाहिए, उसमें ये होना चाहिए कि आपको ये जितनी भी चीज़ें जो है, जितनी भी चीज़ें इसमें जितनी भी चीज़ें हैं उसको आपको इंटरप्रेट करना है कि कहीं ये इंटरनेशनल लॉ मतलब इंटरनेशनल लॉ के अकॉर्डिंग ये लोकल लॉ से तो कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्टिंग तो नहीं है, ये चीज़ आपको देखनी है। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो है बेसिक वर्ड यूज़ किया गया है fundamental duties के लिए, और यही वर्ड राइट्स के आगे भी यूज़ किया गया है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये ड्यूटीज़ जो है इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि बताया जा रहा है कि साइंटिफिक माइंडसेट डेवलप करना तो हर इंडिविजुअल का काम होना चाहिए। उसके बाद साथ साथ हर इंडिविजुअल का काम होना चाहिए कि वो एक्सीलेंस परस्यू करे, ठीक है। मतलब ये है कि कुछ ऐसी ये जो ड्यूटीज़ है धीरे धीरे करके आपने देखा कि इसमें से बहुत सारी ड्यूटीज़ तो जो ऐसी है जो जस्टिसिएबल भी हो जाएगी, बिकॉज आप जो है कहीं ना कहीं जो है इट्स अ क्राइम कि आप किसी के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन करो। उसके अलावा राइट टू एजुकेशन में आपको ये चीज़ है कि आपको जो है क्या कहते हैं एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, और पेरेंट्स अगर एजुकेशन नहीं प्रोवाइड कर रहे तो फिर ये भी फंडामेंटल ड्यूटी है कि पेरेंट्स का काम है कि एजुकेशन आप प्रोवाइड करो। तो कहने का मतलब ये है कि इसमें जो अभी तक ये जस्टिसिएबल नहीं है, ठीक है, अभी तक ये लॉ नहीं बन चुकी है, बट बहुत सारी इसमें से ऐसी fundamental duties है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो अब हम आ चुके हैं कंक्लूजन के ऊपर और हम कंक्लूजन पढ़ लेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जब डेमोक्रेटिक स्टेट की हम बात करते हैं तो ड्यूटीज़ का जो एक you know sense of duty होती है वो हर इंडिविजुअल के अंदर जो है इंडिविजुअल के अंदर होनी चाहिए, ठीक है। और ये हम धीरे धीरे देखते हैं रिपब्लिक डे इसके और इंडिपेंडेंस डे के दिन आप लोगों को स्कूल में बुलाया जाता होगा, भाषण दिया जाता होगा, ये सब चीज़ें क्यों, ताकि आप समझ सकें कि आपकी नेशन के प्रति एक ड्यूटी है, ठीक है। तो ड्यूटी आपके अंदर हमेशा होनी चाहिए, भले आपको राइट्स कितने भी मिल रहे हैं। और आपको बता दिया गया, मैंने कैसे बताया कि किस तरीके से ड्यूटीज़ जो है वो ऐड हुई थी। स्टार्टिंग में नहीं थी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से जो है पार्ट में ऐड हुई थी, फिफ्टी वन ए आर्टिकल में ऐड हुई थी, ठीक है। और एक बहुत ज़्यादा हिस्टोरिकल स्टेप था। और फिर बाद में धीरे धीरे जाके सुप्रीम कोर्ट ने इसको समझाया भी है कि किस तरीके से जो है ड्यूटीज़ कितनी जस्टिसेबल है और कितनी नहीं है। तो हमें ये कोशिश करना चाहिए कि हम वो ड्यूटीज़ को फॉलो करें जो हमारे लिए, हमारी सोसाइटी के लिए भलाई करे, और ऐसी ड्यूटीज़ को हमें फॉलो करना चाहिए जो हमारे नेशन के लिए ऑल टुगेदर जो है वो अच्छी हो। तो आई होप यहाँ तक कि आपको क्लियर हो चुका हो। और इसके अलावा जो है आपको जो है ये चैप्टर भी समझ में आ गया हो। ये चैप्टर में बहुत ईजी सा चैप्टर था और बाकी दो चैप्टर्स भी मैं ऑलरेडी समझा चुकी हूँ। इसके notes आपको मिल जाएंगे telegram channel पे, जो कि आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। और इसके जो है आपको क्या कहते हैं, इसके अलावा जो लास्ट टू चैप्टर्स अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो आप उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। इसी के साथ हमारा जो Constitution Values and Fundamental Duties का जो वैक है, इसका जो सिलेबस है ये फिनिश होता है, ठीक है। और इसी के अलावा आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में करके बता सकते हैं। तो हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and happy learning.